जय प्रेम पार्श्वनाथ, जय प्रेम गुरुदेव। मैं आपकी इस जिज्ञासा का बहुत अच्छी तरह से व्यवस्थित और एकदम सच मैं बताना चाहूँगा। मैं चंद्रसेन गुरुजी, मैं पिछले कई समय से यहाँ पर आ रहा हूँ और मैंने देखा, मैंने खुद पर पहले अनुभव किया, वही पहले बता दूंगा कि जो जो प्रॉब्लम्स थी एक एक करते सारे प्रॉब्लम्स दूर हो गई। और मुझे तो पता है कि हमारे कई ऐसे जैन साधु भगवंत, जैन पन्यास जी, उपाध्याय जी, आचार्य भगवंत, साधु साध्वियाँ डॉक्टर श्री संतोष पांडे जी की ट्रीटमेंट से लाभान्वित हुए हैं। कई ऐसे मेरे एकदम निकट के हैं, मैं उनको जानता हूँ कि दो दो तीन तीन बार हॉस्पिटलाइज भी हुए, कई बड़े बड़े डॉक्टरों का ट्रीटमेंट भी लिया, लेकिन जो उनको लाभ होना चाहिए था स्वास्थ्य लाभ नहीं हो पाया था। और डॉक्टर संतोष जी पांडे का जो उन पर हाथ पड़ा और जो ट्रीटमेंट उन्होंने दी तो बहुत जल्दी रिकवर हुए। ऐसी तीन कम से कम दृष्टांत मेरे नज़रों के सामने है। मैं जो भी बोल रहा हूँ एक एक अक्षर बिल्कुल अतिशयोक्ति के बिना बात करूँगा। मेरे खुद के अनुभव का भी मैंने बताया और दूसरों का भी बताया। और यहाँ पर आता हूँ तो जब उनकी पूरी थेरापी मैंने समझी, उसकी थियरी समझी, तब मुझे ये कहने का मन होता है, हमारा भारतवर्ष आज़ाद हुआ था और यहाँ पर स्वास्थ्य लाभ के बारे में बहुत कुछ पनपा और बहुत कुछ आगे बढ़ा और बहुत कुछ हुआ, लेकिन मूल में कमी थी, जड़ में कुछ कमी थी। एक तरफा खाली बहाव हो रहा था, एक तरफा खाली प्रोग्रेस हो रहा था। बहुत ज़रूरी था कि अल्टरनेटिव थेरापी, जहाँ पर कोई फॉरेन चीज़ आपके शरीर में न जाए और ना आपको कोई टेबलेट लेनी पड़े, ना आपको कोई कोई इंजेक्श इंजेक्शन दिए जाए, न कोई सर्जरी की जाए। और फिर भी जहाँ पर ये लगता हो कि बिना सर्जरी के हो ही नहीं सकता, जहाँ पर ये लगता हो कि रोज़ाना एक नहीं दो दो इंजेक्शन देना पड़ेगा, जहाँ पर ये लगता हो कि कम से कम रोज़ाना पंद्रह बीस टेबलेट तो खानी ही पड़ेगी, ऐसे ऐसे एक दो नहीं सैकड़ों मरीज बिना किसी टेबलेट के और बिना किसी इंजेक्शन के और बिना बिना किसी फॉरेन चीज़ अंदर शरीर में डाले बिना उनको अपनी ही अपनी अंदरूनी ताकत से स्वास्थ्य लाभ, आरोग्य लाभ प्राप्त करवाने की जो ज़बरदस्त थेरापी डॉक्टर संतोष पांडे ने पकड़ी और उसको जिस तरह से डेवलप किया है, शायद ही इंडिया में इतना बढ़िया डेवलपमेंट और किसी ने किया होगा।
इनके अपने क्षेत्र में इन्होंने बहुत अच्छी पकड़ जमाई है और बहुत गहरा संशोधन किया है। बहुत अच्छी तरह से इसको पूरा एक वटवृक्ष की तरह इसकी शाखा प्रशाखा उपशाखा सारी ब्रांचेस इन्होंने बहुत फैलाई है और बहुत गजब का काम किया है। दुनिया का कोई रोग शायद नहीं होगा डॉक्टर संतोष पांडे उसको ठीक नहीं कर सकता हो। आपको अतिशयोक्ति लगती होगी, मुझे नहीं लगती है। मुझे पक्का भरोसा और विश्वास है, जो मैं जानता हूँ, जो जो थेरापीज इन्होंने की है और जो यहाँ पर ट्रीटमेंट दी जाती है, बड़ी गजब की है, बड़ी गजब की है, बड़ी गजब की है। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा, जिसको ये पता हो कि स्वास्थ्य लाभ सबसे महत्वपूर्ण होता है और जिसके पास कम से कम ये इस प्रकार का स्वास्थ्य लाभ लेने की ताकत और शक्ति रखते हो, तो आगे पीछे का कुछ भी सोचे बिना बस तुरंत इसका लाभ उठाएं और अपनी ज़िंदगी को, जड़ को मजबूत करें और बहुत अच्छा, बहुत अपनी ज़िंदगी की एक बहुत जो आप एलोपैथी ट्रीटमेंट से भी प्राप्त नहीं कर सकते हैं, वो आप इसमें प्राप्त करोगे। ये मुझे पक्का भरोसा और विश्वास है। जैनम जयति शासनम, जय हो।